हाई गाईज मैं विनोथ और आप देख रहे हैं अटेक गुडी चैनल सो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताने वलाऊं कि आप रेल्मी 9i 5G में पैटन लोग कैसे लगाएंगे सो गाईज चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग आना है सो गाई सेटिंग पर क्लिक करते हैं सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सनीचे आना है यहाँ पर आपको पासवर्ट एंड बायमेट्रिक्स पर क्लिक करना है इस पे click करने के बाद यहां पे आपको lock screen password पे click करना है इस पे click करने के बाद यहां पे आपको अपना lock screen password एंटर कर दिना है एंटर करने के बाद यहां पे आपको turn off password पे click करना है इस पे click करने के बाद यहां पे आपको disable पे click करना है इसपे click करने के बाद यहां पे आपको again अपना lock screen password spraying एंटर कर दिरना है एंटर करते ही आपको lock screen password off हो जाएगा अब आप अपने फोन में pattern lock set कर सकते हैं pattern lock set करने के लिए यहां पे आपको सबसी उपर एक option मिल जाएगा set lock λोग screen password का आपको इसपे click करना है इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक प्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक प्लिक करता हूँ इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक प्लिक करता हूँ बट गाइज हमें पैटल नोग सेट करने है तो गाइज मैं पैटरिंग पर क्लिक करता हूँ पैटरिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने डॉट वाले ओप्सन आ गए सो गाइज यहाँ से आप जो भी अपना पैटल नोग सेट करना चाहते हैं यहाँ पे आपको draw कर लेना है, so guys इस तरीके से मैंने अपना petal lock draw कर दिया है, draw करने के बाद यहाँ पे आपको अपने petal lock को verify करने के लिए again draw कर दिया है, so guys इस तरीके से मैंने again draw कर दिया है, draw करते ही मेरा petal lock मेरे phone में set हो गया, so guys इस तरीके से आप petal lock setting कर सकते हैं, और guys आ ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए का तब तक के लिए बाटा थैंक्यू